आप पे इल्जाम लग रहा है सर कि आपने अपने कर्मचारी शिक्षकों को आंतरिक स्रोत से प्राप्त राशि का सत्तर फीसदी भुगतान नहीं किया, आपने मनमाने ढंग से भुगतान किया, कभी दो हजार, कभी चार हजार, तो कभी दस हजार का लॉलीपॉप आपने अपने कर्मचारी को दिखा दिया।
बीस लाख रुपया बांटे हैं तो कम नहीं हुआ एक एफिलिएटेड कॉलेज के लिए। ये सब चाहता है कि कैसे ही व्यवस्था चरमरा जाए, कॉलेज जो उस शिखर पर जा रहा है, कुछ तत्व ऐसा है जिसको रोकना चाहता है।
रहा है कि नैक के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं और नैक के लिए सर जो आप लोग आपके प्रोफेसर हैं वो आप पे इल्जाम लगा रहे हैं कि बीते पांच सालों में आपने एसएसआर अभी तक जो जमा क्यों नहीं किया।
सबसे बड़ी चीज है नैक के लिए एसएसआर जमा करना बच्चों का खेल नहीं है, उसके लिए बहुत तरह की तैयारी।
हाँ, एकजुटता लगभग बीस से पच्चीस से भी ज्यादा शिक्षक होंगे वहां सर, एकजुटता से क्यों आपका विरोध कर रहे हैं सर?
पहले सुनिए, हमारे यहाँ 103 शिक्षक है और लगभग पचासी नॉन टीचिंग है।
अच्छा सर, आप पे ये भी लगता है कि आप जब एग्जाम आता है तो बच्चों से आप लूट लेते हैं।
एक बात है,
दो करोड़ हो या पाँच करोड़ की बात जहाँ तक आती है, उसमें बच्चों से जो कलेक्शन होता है उसमें पंजीयन, परीक्षा फीस वगैरह वगैरह विश्वविद्यालय भी जाता है, विश्वविद्यालय का भी फीस होता है, तो वो तो विश्वविद्यालय को जाता है। बचा जो शेष राशि है डेवलपमेंट में भी जाता है, उसका बचा उसके बाद जो होता है सत्तर तीस में बंटता है, जो कि बार बार हमने आज से नहीं, जब से मैंने पदभार संभाला है तब से आज तक शिक्षकों के बीच बांटते आ रहा हूँ।
नमस्कार, मैं हूं रिंकेश और आप देख रहे हैं SM News Live. अभी मैं अनुपलाल यादव महाविद्यालय के प्रांगण में हूं और यूं कहें तो अभी उनके प्रिंसिपल साहब के केबिन में हूं। आपको मैं बता दूं, अगर आप हमारे चैनल से जुड़े होंगे, आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो आपको लगा होगा कि अनुपलाल यादव महाविद्यालय के जो प्रोफेसर हैं एकजुटता से वो लोग विरोध कर रहे थे और सर पे इल्जाम लगा रहे थे प्रिंसिपल साहब पे। तो आज अब प्रिंसिपल साहब पे अगर इल्जाम लगा तो प्रिंसिपल साहब का अगर बात आपके बीच नहीं रखा जाए तो ये गलत होगा। तो मुझे लगा कि आप लोगों के बीच मैं प्रिंसिपल साहब को भी बुलाऊं और आपके बीच सर का पक्ष रखूं। तो सर एक स्वागत है सर SM News Live में आपका।
अ, स्वागत है।
सर आ, सबसे पहला मेरा सवाल है, आप पे इल्जाम लग रहा है सर कि आपने अपने कर्मचारी शिक्षकों को आंतरिक स्रोत से प्राप्त राशि का सत्तर फीसदी भुगतान नहीं किया, आपने मनमाने ढंग से भुगतान किया, कभी दो हजार, कभी चार हजार, तो कभी दस हजार का लॉलीपॉप आपने अपने कर्मचारी को दिखा दिया।
ये सारी बातें बेबुनियाद है। पिछले वर्ष या इसके पीछे भी जाएं तो कम से कम पचास साठ सत्तर लाख रुपया लगभग वर्ष में हमने पेमेंट किया है।
हम्म,
वो पेमेंट ऐसे नहीं किया है, उनके अकाउंट में एडवाइस के द्वारा जमा होता है।
हम्म।
अभी वर्तमान में, वर्तमान वर्ष में अभी तक हमने तैंतीस लाख रुपया उन लोगों को दे चुका हूँ।
दो हजार तेईस की बात बंद कर रहे हैं।
दो हज़ार तेईस की बात मैं कर रहा हूँ कि लगभग आपको लगभग नहीं, मैं एक्चुअल बता देता हूँ कि अभी तक बत्तीस लाख अठहत्तर हजार चार सौ रुपया शिक्षकों के बीच हमने बांट चुका है।
अच्छा।
तो पैसे का कलेक्शन तो छात्रों के द्वारा नामांकन या फॉर्म भरते समय आता है, फिर आमदनी आती है, उस अनुरूप दिया जाता है। तो, तो अभी तक जो हम तैंतीस लगभग तैंतीस लाख रुपया बांटे हैं तो कम नहीं हुआ एक एफिलिएटेड कॉलेज के लिए। ये सब चाहता है कि कैसे ये व्यवस्था चरमरा जाए, कॉलेज जो उस शिखर पर जा रहा है, कुछ तत्व ऐसा है जिसको रोकना चाहता है।
अच्छा।
जी।
अच्छा सर, आप पे इल्जाम ये भी लग रहा है कि नैक के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं और नैक के लिए अ, सर जो आप लोग आपके प्रोफेसर हैं वो आप पे इल्जाम लगा रहे हैं कि बीते पांच सालों में आपने एसएसआर अभी तक जो जमा क्यों नहीं किया।
सबसे बड़ी चीज़ है नैक के लिए एसएसआर जमा करना बच्चों का खेल नहीं है, उसके लिए बहुत तरह की तैयारी करनी पड़ पड़ती है, जिसमें कि अभी महाविद्यालय नैक के लिए एकदम पूर्ण रूप से तैयार है।
हाँ। अच्छा।
इसमें शिक्षकों का जो साढ़े तीन सौ मार्क्स होता है, शिक्षकों और बच्चों के बीच जो संपर्क होता है उससे होता है। जो वो शिक्षक बच्चों के बीच जाते ही नहीं है। अभी बच्चे क्लास में हैं, वो लोग धरना में बैठे हुए हैं। अभी बच्चे वो लोग आपके ये थी से हाँ।
हाँ, अभी अभी इल्जाम भी है आप पे सर कि ये भी कह रहे थे शिक्षक कि आपके प्रोफेसर की विद्यालय में बच्चे नहीं आते, हम पढ़ाएंगे किसको।
अब अभी अभी आप जाके देखें, कुछ जो शिक्षक वहाँ नहीं गए हैं धरना पर क्लास ले रहे हैं,
जी। अच्छा,
बच्चे क्लास कर रहा है, क्लास हो रही है हमारे यहाँ।
मतलब ये जो अ, प्रोफेसर आपके अ, इल्जाम लगा रहे हैं ये वो बेबुनियाद है।
वो वो लोग ना तो पढ़ के आते हैं ना बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, ये स्थिति है।
एक शिक्षक कह रहे थे कि अ, एक बच्चा परसों आया तो मैंने उसको पूरा दिन पढ़ाया, वो थक गया, बाद में मैं वहां से अ, उसको छोड़ के भागा।
अब कौन क्या बोलता है उसके पीछे तो मैं नहीं दौड़ूंगा। हम तो यहाँ रहते हैं, हम देखते हैं कि हमारे यहाँ लगातार क्लास चल रही है।
हम्म।
बहुत लोग हैं, अभी जो नया एजुकेशन नीति है उसके संदर्भ में तो लोगों को जानकारी नहीं है, पढ़ते ही नहीं है।
अच्छा।
जब तक शिक्षक पढ़ेंगे नहीं बच्चों को शिक्षा नहीं दे पाएंगे, दिक्कत यही है।
सर एक सवाल मेरा अंतिम होगा आपसे कि सर एकजुटता लगभग 20 से 25 से भी ज्यादा शिक्षक होंगे वहां सर, एकजुटता से क्यों आपका विरोध कर रहे हैं सर?
पहले सुनिए, हमारे यहाँ 103 शिक्षक है और लगभग पचासी नॉन टीचिंग है, तो आप उसकी तुलना 25 शिक्षकों से करते हैं, नॉन टीचिंग से करते हैं।
अच्छा।
हमारे यहाँ अभी ढाई सौ स्टाफ है, ढाई सौ में मात्र 25 शिक्षक वहाँ हैं, उसकी तुलना करते हैं, क्या है वो एकजुटता है?
हम्म।
ढाई सौ में 25 संख्या है वहाँ, क्या वो आधा भी है, वन फोर्थ भी है?
शिक्षक।
नहीं है।
ये लोग जो है कॉलेज के विकास को विकसित होना नहीं चाहते हैं। जो अभी आप लोग जान रहे हैं कि कॉलेज अभी किस स्थिति में है, बहुत प्रयास से हुआ है।
जी।
शिक्षक को देना, कॉलेज का विकास करना, पैसा तो बाहर से आता नहीं है। इसके लिए और मैं क्या करूं? एकजुटता क्या 20-25 आदमी बैठ गए वो एकजुटता नहीं है। ढाई सौ में 20-25 की संख्या कोई माने नहीं रखता है।
इल्जाम सर आप पे ये भी लगता है कि आप जब एग्जाम आता है तो बच्चों से आप लूट लेते हैं,
एक बात है, ये इल्जाम ये भी बेबुनियाद है। बच्चों से जो राशि दी जाती है, यहाँ गरीब बच्चों को मदद किया जाता है, मदद किया जाता है।
मदद किया जाता है,
विकलांग बच्चों को कॉलेज से भी पैसा दिया जाता है। ये व्यवस्था है हमारे कॉलेज की। तो इल्जाम लगाने वाले तो ऐसे लगेंगे, लेकिन हमारे यहाँ क्या व्यवस्था है, आप लोग तो बार बार आते रहते हैं, देखते रहते हैं कि कॉलेज की व्यवस्था चरमरा करके है कि अच्छा है। आपसे मैं पूछता हूँ कि ये कॉलेज की जो व्यवस्था है, हम नहीं समझते हैं बहुत जगह है जो मेरे कॉलेज की व्यवस्था है। अब कुछ लोग हैं जो निगेटिव विचारधारा को पाले हुए, उसको हम तो कुछ कर नहीं सकते हैं। हम शिक्षक हैं, हम तो बात से ही कहेंगे।
बिल्कुल। बाकी अभी आ, आप रूबरू हो रहे थे जयदेव प्रसाद यादव, जो अनुपलाल यादव महाविद्यालय के प्रिंसिपल हैं। प्रति से अभी बात मैं कर रहा था और आपके बीच रख रहा था कि सर का कहना है वो जो कुछ शिक्षक हैं वो शिक्षक की एकजुटता हमारे लिए इसलिए ये एकजुट हो रहे हैं क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि ये संस्था आगे बढ़े। यही ना सर? वो नहीं चाहते ये संस्था आगे बढ़े। सर का कहना है जो भी इल्जाम लग रहा है मुझ पे ये बेबुनियाद है। सर से मैंने सारे सवाल किए जो भी इल्जाम लग रहा था। बाकी इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट के माध्यम से बताएं और देखते रहे SM News Live. धन्यवाद।